हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार इंटरमीडिएट 2020 में एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे करेंगे। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है ताकि आपको फॉर्म फिलअप करते वक्त कोई मिस्टेक ना हो। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट अगर आप स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को समझ जाते हैं तो आपको फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की त्रुटि नहीं होगी। जैसे कि आप सबको पता है कि इसका जो है डेट चेंज हुआ था, तो आज से जो है ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो चुका है और लिंक भी एक्टिव हो चुका है। तो कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल वाले बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल नोटिफिकेशन को भी दबाएं ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे।
तो फ्रेंड्स, आप सबसे पहले इस Official Website पर आ जाइएगा O F S S Bihar dot in. ये Official Website है Bihar School Examination Board का, जहां से आपको ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप करना है। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस साथ मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मिस्टेक आप कर सकते हैं, तो आप वीडियो को अच्छे से देखिए और शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है ना। तो चलिए, यहाँ पे आप सबसे पहले आने के बाद से आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा common application form for admission in intermediate colleges and school, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद से इस पे आपको टिक करना है। टिक करने के बाद से यहाँ पे आवेदन करें हेतु लिंक करें, इस पे आपको क्लिक करना है। जिसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म जो है इंटरमीडिएट एडमिशन के लिए फॉर्म खुल के आ जाएगा। और आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना बोर्ड का नाम चूज करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे बोर्ड है, तो बिहार से है तो बिहार चूज करेंगे, अन्य है तो अन्य आप यहाँ पे ऑप्शन है यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बिहार के लिए आवेदन करके दिखाऊंगा। पासिंग ईयर आपको चूज करना है, 2020 होगा। और उसके बाद से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ चूज करना है होगा। तो डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी है आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे आपको चूज करने के बाद से अपने स्कूल का रोल कोड, यानी जो आप 10वीं क्लास में रोल कोड था वो आपको यहाँ पे लिखना है। लिखने के बाद से आपको अपना यहाँ पे रोल नंबर लिखना है। जो आपका रोल नंबर है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। देख सकते हैं ये बॉक्स बना हुआ है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे रोल नंबर लिख के और यहाँ से हटेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका पूरी जानकारी सर्वर से फैच कर लेगा डाटा, और आपका नाम, पिताजी का नाम, मदर नाम यहाँ पे आपको शो कर देगा। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपको यहाँ पे लिख दिया ऑटोमेटिक, और आपका यहाँ पे नीचे भी पूरी जानकारी लिख दिया कि कितना में कितना नंबर आपको मिला है। उसके बाद से आप किस विद्यालय से क्वालिफाई है ये भी यहाँ तक आपको पूरी जानकारी लिख दिया। उसके बाद से जेंडर यहाँ पे लिख दिया ऑटोमेटिक, और उसके बाद से आपकी कैटेगरी जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे चूज हो गई है। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं एससी कैटेगरी है जो कि यहाँ पे ऑलरेडी पहले से चूज हो चुका है। केवल हमने यहाँ पे क्या भरा था, यहाँ पे रोल नंबर, रोल कोड और डेट ऑफ बर्थ और ये जो पासिंग ईयर है वो चूज किया था, और एग्जामिनेशन बोर्ड मैंने चूज किया था। ऑटोमेटिक यहाँ पे पूरी जानकारी यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गई। अब आपको यहाँ पे अपना एक हाफ फोटो चिपकाना है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक हाफ फोटो ऑलरेडी यहाँ पे स्कैन करके रखा हुआ है, तो आप भी स्कैन करके रख लेंगे। अब मैं यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करता हूँ और क्या करूँगा, जो भी फोटो यहाँ पे चिपकाना है उस कैंडिडेट्स का यहाँ पे अपना फोटो चिपका लेंगे, लिख लेंगे।
देख लेंगे यहाँ पे और उसके बाद से देख सकते हैं इस प्रकार से मैं यहाँ पे फोटो चूज किया और यहाँ पे ओपन किया। देख सकते हैं इस प्रकार से ऑटोमेटिक ये अपलोड हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे देखिए पूछा गया है एड्रेस ऑफ द स्कूल, मतलब जब आप 10वीं क्लास में थे उसका एड्रेस क्या था, किस स्कूल से आपने जो है मैट्रिक क्वालिफाई किया था, ये आपको यहाँ पे भरना है। यहाँ पे पूछ रहा है फ्रेंड्स की ईयर ऑफ ज्वाइनिंग, आपने किस साल उस विद्यालय में नामांकन लिया था, तो आपने 9वीं क्लास में जब नामांकन लिए थे वही वाला सेशन आप यहाँ पे चूज करेंगे। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे चूज कर लेंगे। तो जैसे अगर सपोज मान के चलिए जो बंदा 2020 में क्वालिफाई किया है वो 2018 में नामांकन लिया होगा, तब जाके 19 में नाइन्थ क्लास क्वालिफाई होगा और 2020 में जो है मैट्रिक क्वालिफाई किया होगा। तो आप अपने अनुसार यहाँ पे देख लेंगे क्या आपका है, ठीक है ना। उसके बाद से यहाँ पे आप क्या करेंगे, अपना जेंडर देख लेंगे, जेंडर क्या है, मातृटंग आपकी मा, मातृभाषा क्या है, उसके बाद से नेशनलिटी, उसके बाद से आपका धर्म क्या है, हिंदू मुस्लिम, ठीक है ना। उसके बाद से आपका ब्लड ग्रुप, ये नेसेसरी नहीं है, आप चूज कर सकते हैं, अन्यथा नहीं भी चूज करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आपको यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका एड्रेस क्या है, तो यहाँ पे अपना राज्य चूज करेंगे, उसके बाद से अपना डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे जिस भी डिस्ट्रिक्ट से है, उसके बाद से अपना यहाँ पे ब्लॉक चूज करेंगे जो भी आपका ब्लॉक है, उसके बाद से यहाँ पे अपना विलेज, पोस्ट, पुलिस स्टेशन सब लिखेंगे। जैसे विलेज ऐसे करके विलेज लिख देंगे, इसी तरह से पोस्ट ऐसे लिख देंगे, उसके बाद से ऐसे पीएस लिख देंगे, उसके बाद से इसके प्रकार से आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट इस प्रकार से लिख देना है। उसके बाद से यहाँ पे अपना पिन कोड लिखना है, जो आपका पिन कोड है, एरिया पिन कोड। उसके बाद से यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। दोस्तों यहाँ पे आपको खास ध्यान यही देना है कि जो आप मोबाइल नंबर एक फॉर्म में भर रहे हैं और ईमेल आईडी वो आप दूसरे फॉर्म में यूज मत कीजिएगा। मैं आपको ये खास सजेशन दे रहा हूं। तो जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी एक फॉर्म में यूज कर लिए हैं उसको आपको दूसरे फॉर्म में यूज नहीं करना है। उसके बाद से नीचे आपको आना है, नीचे आने के बाद से आपको यहाँ पे अपना जनरल, एस सी, एस टी क्या आपका कैटेगरी है ये आपको खास ध्यान देकर चूज करना है। हालांकि जब आप रोल नंबर, रोल कोड लिखेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे डाटा सर्वर फैच हो जा रहा है, तो यहाँ पे नाम लिख दे रहा है, लेकिन आपको एक बार और भी यहाँ पे मिला लेनी है। यहाँ पे पूछ रहा है कि जनरल केस में ई डब्ल्यू एस है कि नहीं है, तो अगर आप यहाँ पे जनरल होगा तो आप यहाँ पे ई डब्ल्यू एस के बारे में आपको बताना है यस नो में। अगर आप दिव्यांग हैं तो यहाँ पे यस नो में जरूर टिक करें, अन्यथा यहाँ पे नो करेंगे। उसके बाद से अब आपको यहाँ पे अपना प्रीफरेंस बताना है कि आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो सबसे पहले उस डिस्ट्रिक्ट का नाम चूज करेंगे। यहाँ पे जैसे ही वो डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे ऑटोमेटिक उस डिस्ट्रिक्ट में जितने कॉलेज हैं यहाँ पे खुल के आ जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिस्ट, इस लिस्ट में से आपको कम से कम 10 लिस्ट को चूज करना है, कम से कम मैक्सिमम आप 20 चूज कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे चूज करना है कि आप किस कॉलेज में लेना चाहते हैं एडमिशन, तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा, यहाँ पे लिस्ट को एक बार अच्छे से समझना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको स्ट्रीम लेना है, साइंस लीजिएगा कि आर्ट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साइंस स्ट्रीम, जो स्ट्रीम आप लेना चाहते हैं साइंस से या आर्ट्स से या कॉमर्स से, तो यहाँ पे जो कॉलेज चूज करेंगे उसके अनुसार उस कॉलेज में जितना संकाय से पढ़ाई होती है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आर्ट चूज करना है मुझको, तो मैं यहाँ पे आर्ट चूज करूंगा। अब देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप अन्य कॉलेज में और विकल्प भरना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको यस करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ ऊपर में जो है लिस्ट बनना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे लिस्ट बन चुका है। इसी तरह आपको दोबारा से यहाँ पे चूज करना है अगला कॉलेज, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से मैं यहाँ पे चूज कर ले रहा हूँ। और यहाँ पे फिर से आपको इस पे क्लिक करना है, थर्ड ऑप्शन यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में लिस्ट में शामिल हो गया। तो इसी तरह से आपको बारी बारी से आपको यहाँ पे चूज करना है, जो भी आपका है वो कॉलेज आप अपने अनुसार चेक करेंगे और चेक करने के बाद से यहाँ पे आप यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में लिस्ट शुरू हो चुका है, देख सकते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड। तो आप यहाँ पे बारी बारी से कम से कम 10 लिस्ट आपको चूज करना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप 20 चूज कर सकते हैं, लेकिन 10 से कम चूज कीजिएगा तो फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा। तो आपको कम से कम 10 चॉइस देना है आपको। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ पे 10 चॉइस फिल कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है 10 कॉलेज का नाम यहाँ पे चॉइस कर लिया है। अब आप जब से चॉइस कर लेंगे तो आपको यहाँ पे ये नो कर देना है, यानी इसको लॉक कर देना है। नो कर देंगे तो ये अब लॉक हो गया, ठीक है ना। तो अब क्या करेंगे, आपको यहाँ पे ये जो देखें घोषणा आपको यहाँ पे टिक कर लेना है। ये टिक करने के बाद से आपको यहाँ पे ये देख सकते हैं आवेदक शुल्क तीन सौ रुपये जमा करने हैं, तो यहाँ क्लिक करें तो आपको अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे ओके कर देना है। अब देखिए यहाँ पे जो है आपका आ जाएगा कंफर्मेशन लेटर। ये लेटर क्या करेंगे आप एक बार पढ़ेंगे, देखेंगे, मिलाएंगे। इसमें अगर कोई मिस्टेक है तो आप यहाँ पे मॉडिफाई कर लीजिएगा, ठीक है ना। नीचे यहाँ पे मॉडिफाई का ऑप्शन है, बैक टू मॉडिफाई। अगर आप यहाँ पे कंफर्म कर देंगे तो बाद में आप मॉडिफाई करने में दिक्कत होगी। तो आप एक बार कंफर्म करने से पहले यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक बार मिला लेंगे कि जो भी आपने यहाँ पे डिटेल्स भरे हैं वो सब चीज़ सही है कि नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद से ही आप यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। चलिए फ्रेंड्स हम यहाँ पे करते हैं कंफर्म। जैसे कंफर्म करेंगे पूछ रहा है कि आपने वेरीफाई कर लिया, आपको ओके कर देना है, यहाँ अगेन ओके करना है। जैसे आप यहाँ पे ओके करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे दोनों पे ओटीपी जाएगा। तो आप कोई सा भी एक ओटीपी क्या करेंगे यहाँ पे फिलअप करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है OTP has been sent to your given mobile number and email ID. तो आपको क्या करना है, अपना ओटीपी यहाँ पे लिखना है, ठीक है ना। दोनों में से कोई, या तो ईमेल आईडी का लिख दीजिए या मोबाइल नंबर का लिख दीजिए। तो जो आप यहाँ पे लिखेंगे उसके बाद से आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो मेरे पास यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है। अब मैं यहाँ पे करूंगा सबमिट। जिसे यहाँ पे मैं सबमिट करूंगा तो ये देखिए फॉर्म जो है आपका सबमिट हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। जिसे आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो यहाँ पे कंग्रेचुलेसन का आपके पास मैसेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे पेमेंट जमा करना है तीन सौ रुपये का। देख सकते हैं यहाँ पे रेफरेंस नंबर भी जनरेट हो चुका है। और उसी दरमियान आपके मोबाइल पे एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड भी एसएमएस के तौर पे चला गया होगा, ठीक है ना। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे पेमेंट मोड चूज करना है। अब आपको यहाँ पे जो है अपना पेमेंट मोड चूज करना है कि आप किससे के द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं। तो जो सहज वाले व्यक्ति हैं वो इसको चूज करेंगे जिसके पास सहज केंद्र है, तो आप आम इंसान के लिए नहीं है, ठीक है ना। अब ये जो एस बी आई ई पे है ये आप चूज कर सकते हैं या सब पैसा है, दोनों में से कोई आप चूज करके ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं एस बी आई चूज करूंगा और यहाँ पे प्रोसेस फॉर पेमेंट पे क्लिक करूंगा। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है debit card, internet banking, भीम यूपीआई और एसबीआई ब्रांच पेमेंट। तो आपको यहाँ पे अगर अगर यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं, गूगल पे है या फ़ोन पे है या एटीएम है, पेटीएम है, तो आप यहाँ पे यूपीआई आईडी लिखेंगे, पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे आ जाएगा कंफर्मेशन, कंफर्म करेंगे तो पेमेंट हंड्रेड सक्सेसफुली हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे अपना डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जो भी है नंबर लिखेंगे, एक्सपायरी डेट, कार्ड पर क्या नाम है वो लिखेंगे और प्रोसेस करेंगे तो पेमेंट हो जाएगा। यहाँ पे इंटरनेट Banking का भी एक ऑप्शन है, यहाँ क्लिक करके आप जो भी बैंक से पेमेंट करना चाहते हैं ये देख सकते हैं, यहाँ पे बैंक का लिस्ट है, आप चूज करेंगे और चूज करने के बाद से यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस भी लगेंगे। देखिए नेट Banking से यहाँ पे आठ रुपये छब्बीस पैसे आपको एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। तो मैं यहाँ पे नेट Banking से ही पेमेंट करने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास केवल नेट Banking है। तो मैं यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं यहाँ पे पेमेंट डायरेक्ट हो रहा है, रीडायरेक्ट हो रहा है। अब आपको यहाँ पर अपना नेट Banking का यहाँ पे लॉगिन आईडी पासवर्ड लिखना है, लॉगिन करना है। लॉगिन जैसे ही करेंगे तो आपको यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे कंफर्म करेंगे। उसके बाद से अगेन आपको यहाँ पे कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद से आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी करके कंफर्म करेंगे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे ओटीपी डाल लिया है। अब मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं यहाँ पे कंफर्म करूँगा यहाँ पे पेमेंट हो जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे सक्सेसफुली, और ये ऑटोमेटिक उस वेबसाइट पे चला जाएगा प्रिंट कंफर्मेशन के लिए। देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंट पे आ जाएगा, यहाँ पे सक्सेसफुली आ गया, यहाँ पे देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन कॉपी पे क्लिक करना है। जिसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका फोटो, नाम कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, ये ब्लैंक हो गया है, देख रहे हैं ना। इस प्रकार से पेमेंट करने के बाद से ये ब्लैंक आ जा रहा है, आपको घबराना नहीं है। अब आपको करना क्या है, देखिए आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपके मोबाइल पे ही एक आया होगा एसएमएस, ठीक है ना। उस एसएमएस में आपको आईडी और पासवर्ड लिखा रहेगा। मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने की कोशिश करूंगा, देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से एसएमएस आएगा और उसमें आपका यूजर आईडी और पासवर्ड लिखा रहेगा। तो आपको यहाँ पे घबराना नहीं है, क्या करना है, दोबारा से आना है इसी वेबसाइट पे। आने के बाद से यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, लॉगिन करे पे क्लिक करना होगा। लॉगिन करे पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना आईडी लिखना है, आपका मोबाइल नंबर या आपका आईडी होगा और पासवर्ड जो होगा आपके मोबाइल एसएमएस के द्वारा आया होगा। उसके बाद से आपको ये कैप्चा भरना है और सबमिट करना है, तो आप लॉगिन हो जाइएगा। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ पे पासवर्ड जो है लेट से आ रहा है, तो आपको थोड़ा सा इंतजार कर लेना है, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। अब यहाँ पे आपको ये कैप्चा मैंने भर लिया है और यूजर आईडी पासवर्ड मैंने भर लिया है, मोबाइल नंबर यूजर आईडी होगा। अब आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट जैसे ही करेंगे तो आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं आपका पूरा नाम सब चीज़ शो कर रहा है, जो भी आपने डिटेल्स फिलअप किया वो भर रहा है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और पेमेंट यहाँ पे देख सकते हैं, पेमेंट रिसीव्ड यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी भी दिखा रहा है और क्लाइंट ट्रांजैक्शन नंबर भी दिखा रहा है। आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रिंट सीएफ के एक ऑप्शन आएगा, प्रिंट सी एफ, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और देखिए अब आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स यहाँ पे भरा हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, जो कि वहाँ पे ब्लैंक दिखाई दे रहा था। आपको यहाँ पे नीचे भी यहाँ पे सक्सेसफुली दिखा रहा है ट्रांजैक्शन आईडी और सब चीज़। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आएगा, आपको इसको प्रिंट आउट कर लेना है और अच्छे से रख लेना है। तो इस प्रकार से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। अब मैं आपको चीज़ बता देता हूँ, अगर आप इसमें कोई दिक्कत हो जाती है, मिस्टेक हो जाती है फॉर्म फिलअप करने में, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करके आप क्या करेंगे, यहाँ से कुछ सुधार कर सकते हैं। देख सकते हैं कुछ ही चीज़ों को आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं, ज़्यादा चीज़ों को आप सुधार नहीं कर सकते हैं। यानी ये चीज़ आप आसानी से सुधार कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जो ऑप्शंस मिल रहे हैं यही, बाकी जो ऑप्शंस नहीं आ रहे हैं आप उसे सुधार नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। देख सकते हैं ना, ये नाम वगैरह जो भी है तो आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं। फोटो भी सुधार कर सकते हैं, आपके पास ये हक है। ऑप्शन भी आप और बढ़ा बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन या S C S T category भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपडेट ऑप्शन पे आप घटा घटा बढ़ा सकते हैं, जो भी आप हटाना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, और यहाँ पे टिक करके अपडेट कर सकते हैं, अपडेट हो जाएगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से आपको पूरी जानकारी फिलअप करनी है, इस प्रकार से इंटर में एडमिशन के लिए फिलअप करना है। अब जैसे आप यहाँ पे आवेदन कर लेंगे, उसका आगे का प्रोसेस क्या होगा मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा। आवेदन करने के कितने दिन बाद जो है मेरिट लिस्ट निकलेगा और कब तक आपका एडमिशन होगा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।